मुण्डकोपनिषद, तीसरा मुंडक, दूसरा खंड, श्लोक संख्या नौ। इससे पहली कक्षा में हमने पढ़ा था, यथा नद्यः स्यंदमाना समुद्रे अस्तम गच्छन्ति नामरूपे विहाय। तथा विद्वान नाम रूपाद विमुक्तः परात् परम पुरुषम उपैति दिव्यम। ये आठवां श्लोक हमने पहले पढ़ा था। हम ये जानते हैं कि पुरुष में सोलह कलाएँ होती हैं और वो सोलह कलाएँ किसी एक पुरुष में नहीं होती, सब में होती जो भी मनुष्य है उसमें सोलह कलाएँ होंगी, बल्कि पशुओं में भी कुछ कलाएँ होती हैं। हमारी जो इंद्रियाँ हैं वो पाँचों की पाँचों इंद्रियाँ सक्रिय हैं, पशुओं की नहीं होती हैं, तो उतनी ही कलाएँ कम कर लीजिए। जितनी जितनी योग्यताएँ पशुओं में नहीं होती हैं, बस उतनी उतनी कलाएँ भी उनमें नहीं होती। लेकिन कलाएँ तो पशुओं में भी होती हैं। मनुष्य में सोलह कलाएँ हो जाती हैं, हर मनुष्य में होती। लेकिन कह रहे हैं कि जब कोई व्यक्ति अपनी कलाओं को छोड़ देता है और केवल एक कला शेष रह जाती है, पंद्रह कलाएँ छूट जाती हैं, केवल एक कला शेष रहती है और वो कला है स्वयं आत्मा का अपना स्वरूप, तब उस व्यक्ति को कहते हैं निष्कल। एक कला शेष रहती है और ऐसे में वह व्यक्ति, वह आत्मा मानो जैसे नदियाँ समुद्र में जाकर के अस्त हो जाती हैं, समुद्र में जाकर के उनकी यात्रा समाप्त हो जाती है, उनकी गति समाप्त हो जाती है, उनका निरंतर आगे बढ़ना रुक जाता है। ठीक इसी प्रकार से हमारी एक यात्रा है, इस जीवन यात्रा का समापन कहाँ पर? तो जैसे नदियों की जीवन यात्रा का समापन समुद्र में, हमारी जीवन यात्रा का समापन, जन्म यात्रा का समापन मोक्ष में, ब्रह्म में, परमेश्वर में। जैसे नदियाँ स्यंदमाना उछलती हुई, जिस तरह से नदियाँ बहती हुई, लहरें लेती हुई समुद्र में जाती हैं, पानी फिर भी अलग होता है, लेकिन जैसे समुद्र बहुत बड़ा होता है, वैसे नदियाँ भी बहुत बड़े अस्तित्व के साथ जाकर के मिल जाती हैं। जो जो गुण समुद्र में होते हैं वो वो गुण नदियों के पानी में भी आ जाते हैं। इसी प्रकार विद्वान व्यक्ति अपना नाम और रूप आदि ये पंद्रह कलाएँ छोड़ करके परात परम पुरुषम उपैति दिव्यम, परे से परे, सुंदर से सुंदर, उत्कृष्ट से उत्कृष्ट, सर्वोत्कृष्ट परमात्मा में अपने आप को पहुँचा देता है और दिव्य हो जाता है।
अब हम पढ़ते हैं श्लोक संख्या नौ। श्लोक संख्या नौ कहता है, सयो हवै तत्परमं ब्रह्म वेद ब्रह्मैव भवति नास्य अब्रह्मवित् कुले भवति। तरति शोकम तरति पापमानम गुहा ग्रंथिभ्यो विमुक्तो अमृतो भवति। श्लोक महत्वपूर्ण है। श्लोक में कही गई बात भी महत्वपूर्ण है। कहा गया, यो हवै स यो हवै तत्परमं ब्रह्म वेद। जो व्यक्ति परम ब्रह्म को जान लेता है, जान लेता है तो एक बैकग्राउंड भी समझ लेते हैं, कैसे जान लेता है। ऐसा तो नहीं हुआ होगा कि एकदम से कोई दिन आया होगा और एकदम से उसने ब्रह्म को जान लिया होगा, अचानक से, बिना कुछ किए, बिना किसी प्रक्रिया के, बिना पहले कोई परिणाम आए, ऐसा नहीं हुआ होगा, हो ही नहीं सकता कि एकदम से कुछ हो जाए। जैसे कोई व्यक्ति युवा अवस्था में आता है तो ऐसा थोड़ा ही है कि रात को सोया था बच्चा और प्रातःकाल युवा उत्पन्न हुआ, युवा होकर के जागा। ऐसा भी नहीं होता कि सोया था तो युवा और प्रातःकाल देखा तो मैं तो प्रौढ़ हो गया, कि रात को सोया तो था प्रौढ़ और प्रातःकाल हुई कि बूढ़ा हो गया। ऐसा नहीं होता है। हर कार्य क्रम से होता है और वो जो क्रम होता है उसमें परिणाम पहले से ही आने लग जाते हैं। ऐसे ही जो व्यक्ति ब्रह्म को जान लेता है, अचानक से नहीं जानता है, पूरी प्रक्रिया होती है, समय लगाना पड़ता है, जीवन लगाना पड़ता है, एक एक करके परत दर परत हमें उसका अनुभव होता है। तो कह रहे हैं जो व्यक्ति उस पर ब्रह्म को जान लेता है, ब्रह्मैव भवति, वो व्यक्ति स्वयं ब्रह्म जैसा ही हो जाता है। बहुत स्पष्ट ये बात कह रहे हैं, ब्रह्मैव भवति, अर्थात वह व्यक्ति ब्रह्म के समान ही हो जाता है। जैसा कि ऋषि दयानंद सरस्वती जी लिखते हैं कि जब कोई आत्मा परमात्मा के निकट जाता है तो जैसे अग्नि के पास जाने पर शीतता, ठंड दूर हो जाती है। शीतता से आतुर व्यक्ति, जो व्यक्ति बहुत अधिक ठंड से परेशान है, उसकी ठंड दूर हो जाती है, शीतलता दूर हो जाती है। ठीक उसी प्रकार जो व्यक्ति परमेश्वर के निकट जाता है तो परमेश्वर के गुण भी उसे मिलने लग जाते हैं। वह व्यक्ति परमेश्वर की भांति शुद्ध निर्मल बनने लग जाता है। कहा ब्रह्म एव भवति। जैसे मैंने अभी ऊपर उदाहरण में समझाया, उपनिषद ने स्पष्ट रूप से कहा कि जैसे नदी समुद्र में मिल जाती है तो पानी के कण तो अलग ही रहते हैं, लेकिन अब अलग करके बताया नहीं जा सकता कि क्या नदी है और क्या समुद्र है, कितना पानी नदी का है, कितना पानी समुद्र का है। ऐसे ही जब कोई आत्मा परमात्मा को पा लेती है तब रहती तो अलग है, लेकिन अब आप अंतर नहीं बता सकते। कोई और तो क्या, वो स्वयं नहीं बता सकती अंतर कि मैं कहाँ हूँ और ब्रह्म कहाँ है। ब्रह्म एव भवति, ब्रह्म जैसा ही हो जाता है।
कह रहे हैं एक और बहुत महत्वपूर्ण बात, न अस्य अब्रह्मविद कुले भवति। जैसा हमने अभी देखा कि कोई भी व्यक्ति तुरंत एकदम से अचानक से ब्रह्मविद नहीं हो जाता, अचानक से कोई मोक्ष के योग्य नहीं हो जाता है। परंपरा है, एक प्रक्रिया है, धीरे धीरे उसके परिणाम आते हैं। और जो व्यक्ति प्रक्रिया से गुजरता हुआ धीरे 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 इस स्टेज तक पहुँचा है, ऐसे व्यक्ति के पुण्य कब से अर्जित होने प्रारंभ हो गए होंगे, उन पुण्यों के आधार पर उसका जन्म कितना सुंदर होने लग गया होगा। वो किसी सामान्य घर में तो जन्म नहीं लिया होगा। अगर उसके कर्म के आधार पर उसके सुंदर जन्म हुए तो सामान्य घरों में उसका जन्म नहीं हुआ होगा। कह रहे हैं न अस्य अब्रह्मविद कुले भवति, उसके कुल में कोई अब्रह्मविद नहीं होता। कुल में भी सब लगभग इसी प्रवृत्ति के होते हैं। आप ऋषि दयानंद सरस्वती जी की घटना को ही ले लीजिए। यद्यपि पौराणिक परिवार में जन्म हुआ, लेकिन आप पिता की प्रवृत्ति तो देखिए। पिता इतने अधिक धार्मिक, अब जो उनको धर्म का मतलब पता है वो उसको मान रहे हैं, लेकिन श्रद्धा कितनी गहरी है। श्रद्धा इतनी गहरी है कि बचपन में ही अपने बच्चे को, अपने बालक मूलशंकर को वेद पढ़ा रहे हैं। कौन माता पिता पढ़ाते हैं? श्रद्धा इतनी गहरी कि बचपन में ही बालक को कह रहे हैं कि छोटा भले ही हो, लेकिन उपवास तो रखना पड़ेगा। अरे धार्मिकता है ये, अरे ईश्वर के लिए किया जाता है ये, अरे वो हमारे इष्ट उपास्य हैं, करना होगा ये। अपने छोटे से नन्हे कोमल बच्चों को कौन उपवास रखवाता है, वो भी पूरे दिन का। और फिर उपवास करने के बाद जागना भी पड़ेगा तुम्हें, तुम्हें अपनी नींद भी त्यागनी पड़ेगी। कौन बालक नींद छोड़ता है और कौन पिता अपने बालक को ऐसा दबाव डालता है। लेकिन करशन जी तिवारी कह रहे हैं, अर्थात जो उन्हें पता है ईश्वरोपासना का अर्थ, बस उसी पर लगे हुए हैं, पर पूरी श्रद्धा के साथ। श्रद्धा अर्थात जितना जैसा पता है उसमें कोई कमी नहीं कर रहे, उसमें कोई कोताही नहीं कर रहे हैं। मां भी देखिए कितनी श्रद्धालु, कितनी दयालु है, पति के आदेशों का अनुगमन करने वाली। लगा कि पुत्र नहीं कर पाएगा पर सीधे सीधे विरोध नहीं किया, समय पर छोड़ दिया। चाचा भी वैसे ही हैं, कोई आपत्ति पड़ गई तो वो अपने चाचा से पूछते हैं। तो ये परिवार जो है लगभग उसी प्रवृत्ति का है। जिस दिन परिवार वालों को भी ये पता चलेगा कि ईश्वर की वास्तविक स्वरूप क्या है, उसकी स्थिति क्या है, तो वो भी फिर सच्चे ईश्वर को मानने लग जाएँगे। लेकिन उनकी श्रद्धा में, उनकी निष्ठा में, उनकी ईश्वर के प्रति समर्पण में कोई कमी नहीं है। कमी है तो केवल सत्य ज्ञान में। इसीलिए कह रहे हैं न अस्य अब्रह्मविद कुले भवति, जिस कुल में उस दिव्यात्मा का जन्म होता है उस कुल में बाकी लोग भी ईश्वर के प्रति समर्पित होते हैं, ईश्वर को जानने वाले होते हैं।
फिर आगे कहा, तरति शोकम, तरति पापमानम। ऐसा व्यक्ति शोक और पाप की वासनाओं से तरति तर जाता है, दूर हो जाता है, पाप पार हो जाता है। तरति शोकम, वो दुख को पार कर जाता है। वो इस दुखमय संसार को पार करके और सुखमय ब्रह्म में जाता है। तरति पापमानम, वो अपनी पाप की प्रवृत्तियों से, अपने पाप रूपी कर्मों से पार हो जाता है। यहाँ ये नहीं कह रहे हैं कि परमेश्वर उससे उसके पाप दूर कर देता है। अरे अब वो पाप नहीं करेगा, अरे अब उसके पास पाप की वृत्तियाँ आएँगी ही नहीं, क्योंकि वो जिस परमेश्वर के पास है, पाप उसके निकट जाने से भी डरता है। तरति पाप मानम गुहा ग्रंथिभ्यो विमुक्तो अमृतो भवती। और हृदय की जितनी भी गांठें हैं, जितनी भी अविद्याएँ हैं, जितने भी अज्ञान अंधकार हैं, उन सब गांठों से विमुक्त छूट करके, जैसे गांठें खुल जाए ना और व्यक्ति अपने आप को बंधन रहित अनुभव करता है। ये चर्चा हम पहले बहुत बार कर कराए हैं और सत्यार्थ प्रकाश के नौवें समुल्लास में तो और विस्तार से की है हमने ये चर्चा कि मुक्ति और बंधन क्या, कुछ भी नहीं, केवल इसके कि हमारी आत्मा जिस शरीर, जिस मन, जिन इंद्रियों में बंधी हुई है, उससे पार नहीं पा सकती, निकल नहीं सकती, छूट नहीं सकती। शरीर भी छूटा तो नया मिल जाएगा, मन तो वैसे भी वही का वही रहेगा। लेकिन जब व्यक्ति मोक्ष का भागी बनता है तब वो किस बंधन से छूटता है भला? इसी शरीर के बंधन से। शरीर हमें सीमित रखता है, हम इतने सीमित थोड़ा ही हैं। हमें, आपको क्या लगता है कि हम केवल इतने ही सीमित हैं कि दो ही हाथ, दो पैर, दो आँखें ही है बस हमारी, हम इतना ही देख सकते हैं, इतना ही कर सकते हैं, इतना ही चल सकते हैं? ना, एक आत्मा के पास बहुत शक्ति होती है। मैं असीम शब्द का प्रयोग तो नहीं करूँगा, लेकिन हाँ लगभग वैसी ही होती है। आत्मा बहुत शक्तिशाली है, सामर्थ्यशाली है, लेकिन हमारा शरीर हमारे उन क्षमताओं को सीमित कर देता है। हमारी आँखें जितनी दूर तक देख सकती हैं, बस हम उतने ही दूर तक देख सकते हैं, आत्मा के रूप में भी। लेकिन सोचिए, जो व्यक्ति इन दो आँखों के बंधन से अलग हुआ, छूट गया, अब उसकी दृष्टि कितनी विस्तृत होगी। बस यही होता है मोक्ष में। कह रहे हैं ग्रंथिभ्यः विमुक्तः, गांठों से छूट जाता है व्यक्ति। यूँ समझिए कि दौड़ हो रही है लेकिन बाधा दौड़ है, पीछे से किसी ने पकड़ा भी हुआ है, किसी ने पकड़ा हुआ है तब कितना ही दौड़ लेंगे हम। लेकिन एक बार जब वो पकड़न पीछे से वो हटती है, छूटती है, तब गति बढ़ जाती है। ऐसे ही आत्मा अपने आप को विमुक्त होकर के उसी प्रकार से खुला हुआ अनुभव करता है, उसी प्रकार से स्वतंत्र अनुभव करता है, जिस प्रकार से हम लोग कहीं बंधे हुए हों और हमें कोई खोल दे, और तब अमृतो भवती, ऐसा व्यक्ति अमर हो जाता है, अमर हो जाता है, अर्थात अब वो जन्म और मरण के चक्र में नहीं आता। आगे श्लोक संख्या दस कह रहे हैं तदेतत् ऋचा भी उक्तम, कह रहे हैं ये सब ऋचा अभ्युक्तम, ये सारी बातें ऋचा अर्थात मंत्र में भी अभ्युक्तम बिल्कुल कही गई हैं, आमने सामने से कही गई हैं, सीधे सीधे कही गई हैं। ये बातें जो हम कह रहे हैं ये हमारी अपनी घर की नहीं है, ये बातें ऋचा, ऋचाओं के द्वारा, मंत्रों के द्वारा अभ्युक्तम बिल्कुल साफ साफ कही गई हैं। और वैसे भी उपनिषद कोई अपने आप में स्वतंत्र ग्रंथ थोड़ा ही है, उपनिषद तो जुड़ा हुआ ही वेद से है, उपनिषद में तो हर सिद्धांत का आधार ही वेद है, इसलिए जो वेद कहता है वह उपनिषद कहती है। उपनिषद अपने आप को वैसे भी परतंत्र मान रही है, वो कह रही है कि अगर कोई उपनिषद सीधे सीधे वेद का ही अंश है, उदाहरणतया ईशोपनिषद, उदाहरणतया मुंडकोपनिषद के भी बहुत सारे प्रकरण, अभी हम दूसरा मुंडक पढ़ करके आए हैं, तीसरे मुंडक का प्रथम भाग पढ़ करके आए हैं, बहुत सारे श्लोक ऐसे हैं जो सीधे वेद के हैं। द्वासुपर्णा संयुजा सखाया सीधे वेद का मंत्र है, बहुत सारे वेद के मंत्र हैं इसमें। अविद्यायामंतरे वर्तमाना वेद का मंत्र है। तो कह रहे ये जितनी बातें हमने कही है ना अभी पहले, ये ऋचा अभ्युक्तम, ये ऋक मंत्रों के द्वारा पहले ही कही जा चुकी हैं। हम तो केवल उनका सरलीकरण मात्र कर रहे हैं, आपकी भाषा में समझा मात्र रहे हैं। तदेतत् ऋचा अभ्युक्तम। और, और कौन सी बातें हो सकती हैं वो? क्रियावंतः श्रोत्रिया ब्रह्मनिष्ठा स्वयं जुह्वत एकर्षम श्रद्धयन्तः तेषाम एव एताम ब्रह्म विद्याम वदेत शिरोव्रतम विविधैस्तु चीर्णम। मतलब कह रहे हैं शिरोव्रतम विधिवत येस्तु चीर्णम, जो व्यक्ति, जो लोग विधिवत पूरे विधि विधान से चीर्णम, चीर्णम अर्थात आचरण करते हैं, चलते हैं, किस पर? अरे वही वेद का जो मार्ग है, जो वेद का मार्ग है उस पर जो लोग विधिवत रूप से चलते हैं, पूरे नियम और व्यवस्थाओं से चलते हैं। कल एक सुंदर सा प्रश्न आया हमारे सामने, और वो प्रश्न हो सकता है आप में से भी कई लोगों का हो। एक बालक जो कि बहुत अच्छे से अपने जीवन को भी एक अच्छे मार्ग पर ले जा रहा है। उसने मुझसे कोई वीडियो देख करके कहा कि जी, ये वेद के आधार पर जीवन जीना क्या होता है? वेद के अनुसार जीवन जीना क्या होता है? मैंने कहा, क्यों पूछ रहे हो? तो बोले, जी, किसी वीडियो में मैंने सुना, कोई पूछ रहा था कि वेद को मानते हो क्या? बोले हाँ मानते हैं। तो बोले, क्या तुम सारा जीवन वेद के आधार पर जीते हो क्या? तो बोले, मैं भी संशय में पड़ गया। वो वीडियो सुन के कि अगर कोई मुझसे ये प्रश्न पूछ ले कि तुम वेद के आधार पर जीवन जीते हो क्या, वेद के अनुसार जीवन जीते हो क्या? तो बोले, मैं क्या उत्तर दूँगा? तो मुझसे पूछा, जी, वेद के आधार पर जीवन जीना क्या होता है? वेदानुसार जीवन कैसा होता है? और क्या हम वेदानुसार चल रहे हैं? अच्छा हमसे भी कोई पूछे तो हम भी एक बार को तो डर जाएँगे, वेदानुसार जीवन क्या बला होती है? ठीक है, जो हम जीवन जी रहे हैं हमें पता है, हम पाप नहीं करते, अधर्म नहीं करते, ध्यान से पूरे यज्ञ आदि करते हैं, लेकिन ये वेदानुसार जीवन क्या बला होती है भला? कुछ नहीं होता, बड़ा सरल है। यहाँ पर भी लिखा है विधिवत, एकदम विधि विधान से, नियम व्यवस्थाओं से जो व्यक्ति जीता है, आचरण करता है, तो ये विधि विधान क्या होता है और ये वेद के विधि विधान कौन से होते हैं? सरल है। वेद के अनुसार जीवन जीना कोई अलौकिक काम करना नहीं है कि पहले आप दो पैरों पर चल रहे थे, अब दो हाथों पर चलना पड़ेगा, ऐसा नहीं है कि पहले आप रात को सो रहे थे, अब दिन में सोना पड़ेगा, ऐसा भी नहीं है। वेद के आधार पर जीवन जीना मतलब हमारी प्रातः काल से लेकर के सायंकाल तक की दिनचर्या में अपना, परिवार का, हमारे आसपास पड़ोसी का, समाज का और साथ में जो जीव जंतु हमारे साथ जीवन जी रहे हैं उन सब का ध्यान रखना और पूरी निष्ठा से, यही है विधिवत जीवन जीना, यही है वेदानुसार जीवन जीना।
मेरे पास नीचे आते आवाज आ रही।
उदाहरण के तौर पर जो हम पंच महायज्ञ करते हैं उनमें सबसे पहले अपने लिए ब्रह्मयज्ञ, फिर समस्त प्रकृति के लिए देवयज्ञ, अपने घर में बैठे माता पिता की सुख के लिए, उनकी सुविधाओं के लिए, उनकी सेवा के लिए पितृयज्ञ, समाज में व्यवस्था बनी रहे, समाज में उपदेशक और सन्यासी लगातार बने रहें, इसके लिए अतिथि यज्ञ, और जो हमारे आसपास रहने वाले जीव जंतु हैं वो भी भूखे न रहें, उनकी भी व्यवस्था होती रहे, इसके लिए बलि वैश्वदेव यज्ञ। अगर हम ये कर लेते हैं तो हम वेदानुसार ही जीवन जी रहे हैं। उसके पश्चात हमारे दिनचर्या में अगर हम किसी को ठग नहीं रहे हैं, अगर हम जानबूझकर किसी को कोई हानि नहीं कर रहे हैं, समाज में अगर कुछ गलत होता देखते हैं तो यथा सामर्थ्य उसे ठीक करने का प्रयास करते हैं। हम परमेश्वर को स्मरण रखते हैं अपने हर कार्य में। अगर हम ऐसा कर रहे हैं तो हम वेदानुसार ही जीवन जी रहे हैं, हम वेद के विपरीत नहीं जा रहे हैं। अगर हम राजनीतिक दृष्टि से भी अच्छे निर्णय ले रहे हैं, राजा को सपोर्ट कर रहे हैं, अच्छे राजा का चयन कर रहे हैं, समाज की व्यवस्थाओं में उनके साथ खड़े हैं और समाज के ढांचे को जो लोग बिगाड़ रहे हैं उनके विरोध में हम खड़े हैं, तो हम वेदानुसार ही जीवन जी रहे हैं, हम कोई वेद के विपरीत नहीं जा रहे हैं। इसलिए कह रहे हैं कि वेदानुसार जीवन क्या, विधिवत ये स्तुचीर्णम, जो व्यक्ति विधिवत तरीके से अपने जीवन को अच्छे रास्ते पर ले जाते हैं, अच्छा आचरण करते हैं, क्या होता है? तो कह रहे वे लोग हैं क्रियावंतः। अब कौन सा जीवन होता है विधिवत वेदानुकूल? तो उसके देखिए पहचान लिखिए, क्रियावंतः, सदैव सक्रिय रहना, सदैव कर्मशील रहना, कुर्वन्नेवेह कर्माणि जीजी विशेष शतम समाह, ये वेद का आदेश है। तो यदि हम सदैव क्रियाशील हैं, क्रियावान हैं, अगर हम आलसी नहीं हैं, अगर हम कामों से बचते नहीं हैं, तो हम वेदानुसार जीवन जी रहे हैं। क्रियावंतः श्रोत्रियाः, अर्थात यदि हम वेद को पढ़ रहे हैं, जान रहे हैं, समझ रहे हैं, वेद पढ़ने का अवसर किसी गुरुकुल में नहीं मिला तो कोई बात नहीं, यदि वेद की बातें कहीं पर हो रही हैं उसे सुनने के लिए समय निकालते हैं, अगर हम उसे समझने का प्रयास करते हैं तो हम वेदानुसार ही जीवन जी रहे हैं। फिर कहा ब्रह्मनिष्ठा, अगर हम ब्रह्म परमेश्वर के प्रति निष्ठा रखते हैं, अगर हम परमेश्वर को अपने हृदय में स्थान देते हैं, अगर हम परमेश्वर को जानते हैं या जानने का प्रयास करते हैं, अगर हम परमेश्वर में प्रतिदिन कुछ समय निकाल करके उसमें मग्न होते हैं, अगर हम उसका ध्यान करते हैं, ब्रह्मनिष्ठा, तो हम वेदानुसार जीवन जी रहे हैं। स्वयं जुह्वतः एकऋषिम श्रद्धयन्तः, अर्थात यदि हम स्वयं जुह्वतः अपने आप को ही आहूत कर देते हैं परमेश्वर के लिए, केवल और केवल अपने जीवन का, अपनी दिनचर्या का कुछ हिस्सा नहीं, बल्कि हम अपने पूरे को ही परमेश्वर के लिए समर्पित रखते हैं, हमारा जीवन परमेश्वर के आदेशों के लिए होता है, तो हम वेदानुसार ही जीवन जी रहे हैं। एकर्षिम श्रद्धयन्तः, अगर हमारी परमेश्वर के प्रति श्रद्धा है, केवल पंक्तियों से नहीं जानते उसे, बल्कि आंतरिक रूप से भी उसके प्रति श्रद्धा रखते हैं, एक ऋषिम, और परमेश्वर ही नहीं, परमेश्वर की उस ज्ञान परंपरा में जितने भी ऋषि लोग हैं, जितने भी ज्ञानी लोग हैं, जितने भी आचार्य लोग हैं, उन सबके प्रति यदि हम श्रद्धा रखते हैं, हमारी श्रद्धा है हर उस व्यक्ति के प्रति जिसने परम ऋषि परमेश्वर की वेद वाणी को समझ करके संसार के लिए बताने का उद्देश्य रखा है अपने जीवन का, वो एक ऋषि है। ऐसे उस एक ऋषि को श्रद्धयंत, उस पर श्रद्धा रखते हुए तेषाम एव एताम ब्रह्म विद्याम वदेत। कह रहे हैं अगर हम ऐसा हैं, ऐसे हैं तो हम वेदानुसार जीवन जी रहे हैं। और फिर आगे कह रहे हैं ऐसा जो व्यक्ति है बस उसी को, यदि हम भी वैसे हैं और सामने वाला भी वैसा है लेकिन योग्यता में थोड़ा कम है, ध्यान दीजिएगा मैं दोबारा दोहरा देता हूं, यदि हम तो वेद पढ़े हुए हैं, वेद समझे हुए हैं, लेकिन जो सामने व्यक्ति है वो भी अच्छा है, ब्रह्मनिष्ठ है, अपने आप को उसने समर्पित कर रखा है परमेश्वर के लिए, ब्रह्म के लिए, लेकिन हमसे कम जानता है, ऐसे व्यक्ति को ब्रह्म विद्याम वदेत, ब्रह्म विद्या बता देनी चाहिए। सबको नहीं बतानी चाहिए। ऐसे ही किसी आलसी को, किस किस को नहीं बतानी चाहिए? अक्रियावंत, उलट दीजिए इन सब विशेषणों को। अक्रियावंत, जो क्रियावान नहीं है वो वेदानुसार जीवन नहीं जी रहा है, और जो वेदानुसार जीवन नहीं जी रहा है उसे बताना ही नहीं चाहिए ब्रह्म विद्या के बारे में, वो समझेगा ही नहीं, टाइम वेस्ट है, व्यर्थ है। उसे पहले उसके रोटी कमाना सिखाएँ उसको कि भाई कम से कम सक्रिय हो पहले, क्या ब्रह्म विद्या समझेंगे। हर किसी के लिए ब्रह्म विद्या का उपदेश ऐसा ही है जैसे नाले में आप अमृत डाल दें। ये ऐसा ही है कि जैसे नाले में आप शरबत की बूंदे डाल दें, किसी काम की नहीं है। खारे पानी में अगर कुछ मिलाया जाएगा तो कोई काम थोड़ी करेगा। इसलिए सबसे पहले क्रियावंत, क्रियावान होना पड़ेगा व्यक्ति को। जो निष्क्रिय व्यक्ति है उस पर दिया गया उपदेश कोई काम नहीं करेगा, व्यर्थ हो जाएगा, क्योंकि वो वेदानुसार जीवन नहीं जी रहा है, अक्रियावान है, आलसी है। फिर का श्रोत्रिया, वेद पढ़ने में रुचि ही नहीं है, रुचि ही नहीं है तो आप पढ़ाते रहिए, रुचि के बिना पढ़ाया गया कुछ भी यहाँ से पल ऊपर जाएगा ही नहीं, पल्ले ही नहीं पड़ेगा, सर में जाएगा ही नहीं अंदर मस्तिष्क में। ब्रह्मनिष्ठा, जिसकी परमेश्वर के प्रति निष्ठा नहीं है, नहीं समझ पाएगा वो ब्रह्म विद्या तो कम से कम नहीं समझ पाएगा। ऐसे व्यक्ति को कभी भी वेद विद्या न बताएँ। और हमारे निरुक्त आदि ग्रंथों में तो स्पष्ट रूप से लिखा है कि एक बार जो विद्या है वो ब्राह्मण के पास गई। विद्या हवै ब्राह्मण जगाम गोपाय माम शेवधिस्ते हमस्मि, मुझे बचाओ, सुरक्षित रखो, मैं तुम्हारी संपत्ति हूँ। संपत्ति को तो सुरक्षित रखते हैं। और किस किस से बचा बच, बचाओ मुझे, तो वहाँ भी लिखा, यही के यही विशेषण लिखे हैं वहाँ पर।
कि जो व्यक्ति आलसी है, जो व्यक्ति निष्क्रिय है, जो व्यक्ति हृदय का कुटिल है, उसे मुझे मत देना, नाश कर देगा नहीं तो। इसलिए कह रहे हैं तेषाम एव एताम ब्रह्म विद्याम वदेत, उसी को ये ब्रह्म विद्या बताओ जिसमें ऐसे ऐसे गुण हो, जो वेदानुसार जीवन जीता हो। शिरोव्रतम विधिवत ये स्तु चीर्णम, जिन्होंने शिरोव्रतम, शिरोव्रतम जिसको कहते हैं ना शिरोमणि, शिरोमणि माने जो सबसे ऊंचे स्थान पर हो उसे शिरोमणि कहते हैं। जैसे हम कहते हैं विद्वत शिरोमणि, विद्वानों में भी जो सिर पर है, सिर पर मतलब सबसे ऊंचे स्थान पर है। ऐसे ही शिरोव्रतम जो सबसे ऊंचा व्रत है, मुख्य जो व्रत है, मुख्य व्रत क्या है? वेद पढ़ने का व्रत मुख्य व्रत, ब्रह्म का ध्यान करने का व्रत मुख्य व्रत। इन व्रतों को लेकर के जो व्यक्ति आचरण करता है, चीर्णम, अपने जीवन का चयन करता है कि किस रास्ते पर जाएगा, ऐसे व्यक्ति को बता दीजिए ब्रह्म विद्या विधिवत, जिस व्यक्ति ने अपने जीवन को इस मार्ग पर चलाया है। बाकियों को मत बताइएगा, बाकी लोगों को बताया गया न बताए हुए जैसा ही रहेगा। फिर आगे कहते हैं तत् एतत् सत्यम ऋषि अंगिरा पुरोवाच न एतत् चीर्ण व्रतो अधीते नमः परम ऋषिभ्यो नमः परम ऋषिभ्यः। कह रहे हैं तदेतत् सत्यम ऋषि अंगिराः पुरोवाच। ये जो सत्य है, जिस सत्य की अभी हम चर्चा कर रहे थे, सत्य क्या? जो सदैव एक जैसा रहेगा। सत्य क्या? जिसको जानकर समझ करके पाकर के हम भी सत्य हो जाएंगे, हम भी एक रस हो जाएंगे। ऐसे इस सत्य वाणी वेद वाणी को ऋषि अंगिराह पुरोवाच कह रहे हैं, अंगिरा ऋषि ने पुराने समय में कहा था। एक परंपरा हमने पढ़ी थी, वो परंपरा इसी उपनिषद में हमने पढ़ी है कि परंपरा से ये जो जानकारी है ये हम तक पहुंची है। जहां लिखा है कि सबसे पहले ब्रह्मा ने इसे पढ़ा, ब्रह्मा ने फिर आगे जाकर के अंगिरा को दिया, फिर आगे जाकर के वो परंपरा अन्यों तक गई। अब सोचिए कि परंपरा से जो ज्ञान हमारे पास आ रहा है उसे सुरक्षित रखना कितना आवश्यक है। हमारे पिता ने, हमारे दादाजी ने अगर कोई संपत्ति हमें दी है, अगर कोई धरोहर हमें दी है, तो बहुत कीमती, बहुत मूल्यवान है, उसे सुरक्षित रखना चाहिए। कह रहे हैं कि प्राचीन काल में अंगिरा ने इसे पुरो उवाच, पुराने समय में औरों को बताया, न एतत् चीर्ण व्रतो अधीते।
ऐसा व्यक्ति जो अचीर्ण व्रत है, न एतत् अचीर्ण व्रतो अधीते, ऐसा व्यक्ति जो चीर्ण व्रत नहीं है, जिसने संकल्पों को कभी पालन ही नहीं किया, तोड़ दिया, खंडित कर दिया, संकल्प करता है फिर छोड़ देता है, संकल्प करता है फिर छोड़ देता है। तो वो जो ब्रह्मा से चली हुई परंपरा है, अंगिरा तक आई है, अंगिरा ने औरों को बताया है, ऐसी परंपरा को जो ऋषि लोग संजो करके लाए हैं हम तक, और हमें अब वो मिली है, तो हम यूँ ही व्यर्थ में किसी को ना दे दें, यूँ ही किस, किसी को बता करके अपना समय ना खराब करें। हम बताएँ, निश्चित रूप से बताएँ, ढूंढें उस व्यक्ति को, उन व्यक्तियों को जो इसको समझ सके। इसीलिए जब हम कक्षा करते हैं उपनिषद जैसे विषय की, तो वो कक्षा सीधे सोशल मीडिया पर नहीं जाती। उस कक्षा के लिए सबसे पहले पूछा जाता है कौन इस कक्षा में सम्मिलित होना चाहता है, रुचि है, योग्यता है, तो आइए समूह से जुड़िए। समूह से जुड़ा जाता है। फिर प्रातः काल का समय लोग निकालते हैं, उठते हैं। आलसी व्यक्ति या जो कार्य नहीं करना चाहता, जो निष्क्रिय व्यक्ति है, वो वैसे ही प्रातः काल की कक्षा नहीं लेगा, तो फिर प्रातः काल उसे व्यक्ति को उठना पड़ता है। और हाँ, ऐसा नहीं है कि एक मिनट की रील, दस मिनट की वीडियो देख करके काम चल गया। यहाँ आपको आधा घंटा, चालीस पैंतालीस मिनट बैठना पड़ेगा, सुनना पड़ेगा, क्षमता है क्या ये स्वयं को जांचना पड़ेगा। इसलिए जो व्यक्ति आलसी है, निष्क्रिय है, उसे ये विद्या नहीं बतानी चाहिए। इसलिए नहीं कि वो इस विद्या को पाकर के कुछ बुरा कर लेगा। अरे ब्रह्म विद्या तो कभी किसी को बुरा करवा ही नहीं सकती। ब्रह्म विद्या किसी भी व्यक्ति को मिले लाभ ही करेगी, लेकिन उस ब्रह्म विद्या को समझाने के लिए हम जिस पर समय खर्च कर रहे हैं वो हमारा समय व्यर्थ चला जाएगा। हमारा दायित्व है कि हम इस धरोहर को आगे बढ़ाएँ, सौंप करके जाएँ। पता चला जिन लोगों पर अब तक परिश्रम किया है उन लोगों ने इसे संभाला ही नहीं, वो लोग आगे तक पहुँचाने में योग्य हैं ही नहीं। हम जैसे तैसे उन्हें समझा भी दें, वो आगे नहीं समझाएँगे किसी को। इसलिए हमें बड़ी सोच समझ करके इस ब्रह्म विद्या को ऐसे लोगों तक पहुंचाना है जो आगे इसे पढ़ा सकें, धरोहर है इसे सौंप सकें, स्वयं भी लाभ लें औरों को भी लाभ दें। इसलिए न एतत् अचीर्ण व्रतो अधीते, अचीर्ण व्रत व्यक्ति, असंकल्पित व्यक्ति कभी इसको पढ़ ही नहीं पाएगा, समझ ही नहीं पाएगा। तो इसलिए सामर्थ्य ना गंवाए अपना। नमः परम ऋषिभ्यो नमः परम ऋषिभ्यः, और ऐसे परम ऋषि महापुरुषों को हमारा प्रणाम है कि जिन्होंने इसे हम तक पहुंचाया। न पहुंचाया होता तो, तो फिर हमें स्वतः परिश्रम करना पड़ता, फिर स्वतः इसकी खोज करनी पड़ती, फिर परमेश्वर के ध्यान में बैठ करके फिर एक एक तथ्य को हमें संजोना पड़ता है। आज तथ्य हमें लिखे लिखाए सुने सुनाए मिलते हैं। हमारा काम है बस उन्हें और गहराई में उतर करके जीवन में अपना करके आगे बढ़ना। बाकी हमें तो सिलेबस बना बनाया मिला है ना। सोचिए कितना परिश्रम रहा होगा उन लोगों का जिन्होंने जीवन लगा करके इसे संजोया है, इसके एक डॉक्यूमेंटेशन किया है, इसे एक पुस्तक के रूप में इसे हमें दिया है। इसलिए कह रहे हैं नमः परम ऋषिभ्य, ऐसे परम ऋषियों को नमस्कार है हमारा। अरे सर झुकाना चाहिए उनके आगे। यहाँ नमन करने का मतलब ये नहीं है कि हम उनको भगवान मानकर उनकी पूजा कर रहे हैं, बस हम स्वीकार करते हैं कि हाँ आपने कुछ विशेष किया है, हम छोटे हैं आपसे, हम उपकृत हैं आपसे, हम कृतज्ञ हैं, हम स्वीकार करते हैं कि आपने हमारे लिए बहुत कुछ किया है। और ये करने से जो लोग आज नहीं हैं उन्हें कुछ नहीं मिल जाएगा। ऐसा नहीं है कि जो लोग संसार से विदा हो चुके हैं, जिनका ये शरीर, जिस शरीर में रह करके उन्होंने वेद विद्या को आगे पहुंचाया, वो शरीर छूट चुका है, तो अब उनको कुछ नहीं मिलेगा। हम चाहे कितने भी अपनी भावभीनी श्रद्धांजलि अर्पित करते रहे, उनको कुछ नहीं मिलेगा, लेकिन बड़ा लाभ होगा मुझे। मुझे अवश्य अंदर से पवित्रता मिलेगी, मुझे अंदर से अवश्य शुद्धता मिल जाएगी कि मैंने एक कृतज्ञता को स्वीकार किया है। हाँ, मुझ पर किसी ने उपकार किया तो मैं स्वीकार करता हूँ, मैं अंदर से खुलापन रखूँगा, मैं कंजस्टेड नहीं होऊँगा, मैं नैरो माइंडेड जिसको कहते हैं संकुचित मानसिकता वाला नहीं हूँ, मैं शुद्ध हृदय हूँ, पवित्र अंतःकरण वाला हो जाता हूँ। और यही मेरे लिए बहुत बड़ा एडवांटेज, बहुत बड़ा लाभ हो जाता है, बहुत बड़ा एक अवसर मिल जाता है कि मैं अपने आप को परमेश्वर के अधिकाधिक योग्य बना सकूँ। तो नमः परम ऋषिभ्य और नमः परम ऋषिभ्य दो दो बार कहा गया, और ये दो बार कहने का मतलब है कि श्रद्धा थोड़ी अधिक है, दो बार कहने का मतलब है भावनाएँ प्रबल हैं, दो बार कहने का मतलब है ये भावना महत्वपूर्ण है। जो महत्वपूर्ण होती है, जो भावना प्रबल होती है, उसे हम एक बार कह करके रुक नहीं जाते। कोई बहुत अधिक हमारे लिए श्रद्धास्पद व्यक्ति हो तो हम कहते ही हैं, उसको प्रणाम भी दो दो बार करते हैं, नमस्ते जी, नमस्ते जी, आइए। एक बार कहने में बात बन जाती नमस्ते जी, लेकिन हम फिर भी दो तीन दो तीन बार कहते हैं, अरे आइए जी, नमस्ते जी, नमस्ते जी। आने के लिए भी कहते हैं आइए आइए आइए। ये हमारी भावनाओं का अतिरेक है। और कोई हमारे अनुकूल व्यक्ति ना हो दरवाजे पर आए तो शत्रु हो हमारा, विचार ना मिलते हो, समाज का शत्रु हो, अच्छा व्यक्ति ना हो, पर एक औपचारिकता में बुलाना पड़े तो आइए बस। और जिसके प्रति श्रद्धा रखते हैं, आइए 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 आइए, अरे बड़े दिनों बाद आए। तो ये जो, ये किसी भी वाक्य का, किसी भी शब्द का पुनरुच्चारण करना, पुनरुक्ति करना, दो दो बार कहना, बार बार कहना, ये हमारी श्रद्धा और उस व्यक्ति या उस बात के प्रति हमारे अंदर कितना महत्व है उसे दर्शाता है। इसलिए नमः परमऋषिभ्य, अपने से प्राचीन, अपने पूर्वज लोगों का जिन्होंने जानकारी हम तक पहुंचाई है, उनका धन्यवाद करना हमारे लिए आवश्यक है, महत्वपूर्ण है।
यहां पर मुंडकोपनिषद का समापन हो जाता है। और इसके बाद हम, मैं आपको एक सूची भेज दूंगा सबको, जहां पर जिसमें हमने इस पूरी मुंडकोपनिषद में जो जो तथ्य पढ़े हैं या इससे पहले प्रश्नोपनिषद में जो तथ्य पढ़े हैं वो सारे के सारे टेबल के रूप में, एक सूची के रूप में आप तक आ जाएंगे। उदाहरण के रूप में जैसे अ उ म, ओम की ये तीन मात्राएं होती हैं। मुंडकोपनिषद में ही ये प्रकरण आया है कि जो व्यक्ति अ उ म को जान लेता है वो इस इस प्रकार की योग्यता वाला हो जाता है। तो वो क्या है, वो पूरी सूची उपनिषद में दी गई है। उस सूची को हम आप तक पहुंचा देंगे ताकि ये प्रकरण और सरल हो जाए आप लोगों के लिए। प्रकरण को यहीं विराम देते हैं। कल से हम मांडुक्य उपनिषद का प्रारंभ करेंगे। धन्यवाद।